पूरे एक महीने पहले मैंने लॉस सेंटोस पुलिस ज्वाइन करने के लिए एक फॉर्म भरा था एंड आज फाइनली मुझे लॉस सेंटोस पुलिस की तरफ से एक कॉल आ चुका है। उन लोगों ने फाइनली मुझे बुला लिया है लॉस सेंटोस पुलिस स्टेशन में एंड पता नहीं गाइस वो मुझसे क्या कहना चाहते हैं। मैं जाके देखता हूँ वहीं पे, क्या पता गाइस मैं यहाँ पे लॉस सेंटोस का एक पुलिस ऑफिसर बन जाऊँ। एंड chop तू यहाँ पे क्या कर रहा है?
अब यार कलवा यार मैं shinchan का इंतजार कर रहा हूँ यार।
अच्छा shinchan अभी तक स्कूल से नहीं आया?
अब यार कलवा यार आज जल्दी आना था उसे, लेकिन वो अभी तक नहीं आया।
अच्छा अच्छा आ जाएगा, कोई बात नहीं, आ जाएगा, shinchan भी आ जाएगा।
अब तू कहाँ जा रहा है भाई कलवे?
अब मैं जा रहा हूँ यहाँ लॉस सेंटोस पुलिस स्टेशन में।
अब पुलिस स्टेशन में क्या काम है यार तेरा?
अबे कुछ नहीं यार chop, मैंने एक फॉर्म भरा था ना पुलिस ज्वाइन करने के लिए, लॉस सेंटोस पुलिस ज्वाइन करने के लिए, एंड फाइनली मुझे आज पुलिस स्टेशन से कॉल आ चुका है।
अब यार तू यहाँ पे लॉस सेंटोस का पुलिस बनेगा?
अबे हाँ यार मैं देखता हूँ अगर ऐसा हो सकता है तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। लिटरली मैं यहाँ पे लॉस सेंटोस में मैं फिर कुछ भी कर सकता हूँ।
अब यार कल भाई ये तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है यार, जल्दी से जा तू यार।
अच्छा यार मैं जाता हूँ यार chop, अगर shinchan आए फिर मुझे कॉल करके बता देना।
अब आ यार कल मैं बता दूंगा यार।
ओके गाइस तो अभी मैं जाता हूँ एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो गाइस मैंने एक मर्सिडीज़ खरीद लिया था। यस गाइस एक लोकल मर्सिडीज़ है क्योंकि मेरे पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं थे। बट गाइस आप लोग इसका कलर देख सकते हो, लिटरली में गाइस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया कलर है। एंड पीछे से भी आप लोग देख सकते हो गाइस इस वाली कार का लुक। एंड आज मैं इसको लेके जाने वाला हूँ अपने साथ ताकि गाइस हम लोगों का काफ़ी ज़्यादा बढ़िया इंप्रेशन पड़े पुलिस वालों पर। एंड देखते गाइस कि पुलिस वाले मुझे क्या बोलते हैं। गाइस लिटरली में मुझे यहाँ पे इस जॉब की बहुत ही ज़्यादा नीड है क्योंकि आप लोगों को तो पता ही है गाइस लॉस सेंटोस पुलिस कितनी ज़्यादा करप्ट है। हमें काफ़ी ज़्यादा पैसे मिल सकते हैं गाइस, हम भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। अगर तो गाइस मैं यहाँ पे लॉस सेंटोस पुलिस में ज्वाइन हो गया तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा गाइस, मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसे हो जाएंगे, मैं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया घर और बड़ी बड़ी गाड़ियाँ ले सकता हूँ। लिटरली में गाइस बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। एंड अभी मैं जल्दी से अपनी यहाँ पे इस मर, लोकल मर्सिडीज़ को भगाते हुए जाता हूँ। एंड अगर गाइस आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर दो। एंड इस वाली वीडियो पे भी जल्दी से जाके गाइस लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना। वेट वेट वेट, अभी गाइस ये वाली कार पलटने वाली थी। अभी गाइस जल्दी से आप लोग जाओ इस वीडियो को यहीं पे पोस्ट करो, जाओ कमेंट करो, लाइक करो, वीडियो को शेयर करो। एंड मैं भी जल्दी से गाइस इस कार को भगाते हुए जाता हूँ पुलिस स्टेशन की तरफ। ऑल राइट गाइस आप लोग देख ही सकते हो फाइनली मैं यहाँ पे पुलिस स्टेशन पे पहुंचने वाला हूँ। एंड यहाँ पे गाइस अंदर जाना है मेरे ख्याल से। ऑल राइट आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कितनी सारी पुलिस की गाड़ी है। मैं गाइस अपनी कार को यहाँ पे इस कोने में पार्क कर देता हूँ, यहाँ पे मेरी कार सेफ रहेगी। एंड जल्दी से गाइस मैं भागते हुए जाता हूँ पुलिस स्टेशन के अंदर ताकि गाइस मुझे पता चले यहाँ पे इन पुलिस वालों ने मुझे क्यों बुलाया, इतनी अर्जेंट में गाइस इन लोगों ने मुझे कॉल करके बुलाया। तो जल्दी से जाके देखता हूँ। ऑल राइट आप लोग देख सकते हो यहाँ पे अंदर एक पुलिस तो खड़ा है।
एंड कुछ बंदे भी हैं गाइस यहाँ पे, शायद ये इनका केस होगा। हेलो ऑफिसर, मुझे आप लोगों ने बुलाया था, मैं फ्रैंकलिन।
हाँ फ्रैंकलिन क्लिंटन तुम्हारा नाम है?
हाँ सर, फ्रैंकलिन क्लिंटन मैं ही हूँ।
अच्छा अंदर जाओ, अंदर जाओ, ऑफिसर से बात करो।
अच्छा ऑफिसर से बात करना है, अंदर जाना है। ओके अंदर जाके देखता हूँ गाइस कि ये वाला ऑफिसर क्या बोलता है। हेलो ऑफिसर, मेरा नाम है फ्रैंकलिन क्लिंटन।
अच्छा तुम हो फ्रैंकलिन क्लिंटन, तुम एक काम करो, ये लो ये फॉर्म पकड़ो।
अच्छा ये फॉर्म?
हाँ ये फॉर्म पकड़ो और जल्दी से जाओ मिलिट्री बेस पर, तुम्हारा ट्रेनिंग आज से स्टार्ट होने वाला है।
क्या मेरी ट्रेनिंग होगी?
हाँ तुम्हारी पुलिस की ट्रेनिंग होगी, कुछ वक्त की ट्रेनिंग है एंड इसके बाद तुम एक पुलिस बन जाओगे।
अच्छा गाइस लिटरली में आप लोगों ने सुना, मेरी अभी ट्रेनिंग होगी यहाँ पे मिलिट्री बेस पर एंड इसके बाद फाइनली मैं एक पुलिस बन सकता हूँ।
हाँ आप जल्दी से जाओ, ज़्यादा वक्त नहीं है, जल्दी से जाओ मिलिट्री बेस पर।
अच्छा ओके मैं जाता हूँ मिलिट्री बेस पर। गाइस इन लोगों ने मुझे एक फॉर्म दिया है, उसको मुझे जाके गाइस मिलिट्री बेस पर दिखाना पड़ेगा लिटरली में। एंड इसके बाद ये लोग बोल रहे हैं मेरी कोई ट्रेनिंग स्टार्ट होगी लिटरली में। गाइस बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। एंड देखते गाइस कि मैं यहाँ पे लॉस सैंटोस का पुलिस बन सकता हूँ या फिर नहीं। बहुत ही ज़्यादा गाइस मज़ा आ जाएगा अगर तो गाइस मैं यहाँ पे लॉस सैंटोस का पुलिस बन गया तो लिटरली में गाइस मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसे आएंगे, क्योंकि गाइस यहाँ पे लॉस सैंटोस के पुलिस की जो सैलरी है वो भी गाइस बहुत ही ज़्यादा है। एंड यहाँ पे गाइस लॉस सैंटोस की पुलिस बहुत ही ज़्यादा करप्शन करके भी काफ़ी ज़्यादा पैसा कमाती है, इसलिए गाइस बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो मैं अभी जल्दी से अपनी कार को भगाते हुए चलता हूँ। मिलिट्री बेस तो यहाँ से गाइस बहुत ही ज़्यादा दूर है एंड पता नहीं गाइस मेरे साथ क्या करने वाले हैं ये लोग, मेरी कौन सी ट्रेनिंग होगी मिलिट्री बेस। तो मैं एक काम करता हूँ गाइस, जल्दी से इस वाली कार को भगाकर डायरेक्ट मिलिट्री बेस पहुंचता हूँ। ऑल राइट गाइस, अभी फाइनली मैं मिलिट्री बेस पर पहुंचने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हो गाइस यहाँ पे फाइटर जेट्स बनी हुई है एंड मुझे यहाँ से सीधा जाना होगा गाइस। मुझे नहीं पता मेरे साथ क्या होने वाला है मिलिट्री बेस पर, लेकिन गाइस जो भी होगा मुझे पता है इतना बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। एंड वेट, यहाँ पे कोई भी नहीं है। ओके ओके, यहाँ पे गाइस बहुत सारे गार्ड है। ओके, इन लोगों ने फाइनली खोल दिया गाइस। लिटरली में मुझे बहुत ज़्यादा डर भी लग रहा है यहाँ अंदर जाते हुए, क्योंकि गाइस मैं यहाँ पे आता जाता नहीं हूँ एंड ये लॉस सैंटोस का मिलिट्री बेस है। लिटरली में गाइस यहाँ पे अंदर आते ही बहुत ज़्यादा डर भी लगता है। ओके आप लोग देख सकते हो ये वाला नहीं खुल रहा लिटरली में गाइस। ओके ओके फाइनली खुल चुका है गाइस ये भी। गाइस मुझे लगता है ये लोग मुझे पहचान रहे हैं, या तो गाइस मेरी कार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, यहाँ पे एक स्क्रैच भी लग चुका है यहाँ पे, या तो मेरी कार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। मुझे अभी अंदर किसी से पूछना पड़ेगा कि मुझे कहाँ पे जाना है। यहाँ पे मुझे एक बंदा तो दिख रहा है गाइस, मैं इससे बात करता हूँ ज़रा, देखता हूँ गाइस कि ये क्या बोलता है। हेलो, हाँ भाई मेरी बात सुन।
हाँ कौन है तू, क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है?
अच्छा मेरी बात सुनो, मेरा नाम है फ्रैंकलिन क्लिंटन, मैं यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए आया हूँ, ये रहा मेरा फॉर्म।
अच्छा ये तुम्हारा फॉर्म है, तुम यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए आए हो।
हाँ मैं यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए आया हूँ, ये मेरा फॉर्म है।
अच्छा ये तुम्हारी गाड़ी है।
हाँ ये मेरी गाड़ी है।
अच्छा दिखने में तो काफी ज्यादा ताकतवर लगते हो।
हाँ मैं बहुत ही ज्यादा ताकतवर हूँ, मैं एक हाथ से तुम्हें भी मार सकता हूँ।
अच्छा मुझे मारोगे, तुम्हें पता भी है मैं कौन हूँ?
अच्छा सर सॉरी सॉरी, मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा था।
अच्छा मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें जरा परेड दिखाता हूँ। यहाँ पे एक छोटा सा परेड हो रहा है, यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़िया बढ़िया बड़े बड़े परेड भी होते हैं, आप लोग देख सकते हो। आ जा भाई जल्दी से, एक तो तेरे से भागा भी नहीं जा रहा और तू यहाँ पे ट्रेनिंग के लिए आया है।
नहीं नहीं सर मैं आ रहा हूँ, भाग रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो मैं यहाँ पे भाग रहा हूँ।
जल्दी से आ, इधर देख, यहाँ पे एक छोटा सा परेड हो रहा है।
हाँ मैं देख रहा हूँ, काफी ज्यादा बढ़िया लग रहा है।
क्या बढ़िया लग रहा है, तू कर सकता है?
नहीं मैं अभी तो नहीं कर सकता।
क्यों नहीं कर सकता, यही तो तेरी ट्रेनिंग है।
अच्छा अच्छा कर सकता हूँ, मैंने कब बोला नहीं कर सकता।
अच्छा अब ज्यादा बातें नहीं कर, वो तेरी कार है।
हाँ वही मेरी कार है।
जल्दी से आ, मैं तुझे कर्नल के पास ले जाता हूँ, वही तुझे बताएगा कि क्या करना है तेरा, कौन सी तेरी ट्रेनिंग स्टार्ट करनी है। एंड ये ट्रेनिंग पूरे एक हफ्ते तक होगी।
क्या एक हफ्ते तक मेरी ट्रेनिंग चलती रहेगी?
तुझसे ढंग से भागा नहीं जा रहा, पहले तो तुझे भागना सिखाना पड़ेगा। यहाँ पे तू कैसे पुलिस बन पाएगा?
नहीं मुझे तो सिर्फ पुलिस बनना था, मुझे यहाँ पे आर्मी ज्वाइन नहीं करना।
आर्मी ज्वाइन करेगा तो तीन महीने की ट्रेनिंग होती है उसकी।
क्या आर्मी ज्वाइन करने की तीन महीने की ट्रेनिंग?
हाँ पुलिस की एक हफ्ते की और आर्मी की तीन महीने की ट्रेनिंग होती है। तेरी कार तो काफी ज्यादा बढ़िया है, मुझे लगता है कर्नल तेरी कार ले लेगा।
क्या कर्नल क्यों मेरी कार लेगा? मैं, मैं, मैं नहीं दे रहा अपनी कार।
अच्छा अच्छा मजाक कर रहा था, इधर आ जल्दी मेरे साथ आ, मैं तुझे कर्नल से मिलाता हूँ एंड देखते कि वो तुझे कौन कौन से ट्रेनिंग देते हैं। जल्दी से आओ। हेलो कर्नल, ये फ्रैंकलिन है, ये रहा इसका फॉर्म, ये यहाँ पे पुलिस की ट्रेनिंग के लिए आया है।
अच्छा पुलिस की ट्रेनिंग के लिए आया है फ्रैंकलिन, तो तुम्हारे अंडर है इसका ट्रेनिंग। इसका ट्रेनिंग तीन दिन का होगा।
आ, क्या क्या कर्नल, वन वीक ट्रेनिंग नहीं होता?
नहीं नहीं, पुलिस की ट्रेनिंग कम कर दी है, इसका ट्रेनिंग तीन दिन का होगा और काफ़ी ज़्यादा हार्ड कोर ट्रेनिंग देना इसको, तुम्हें पता ही होगा कि कैसे देते हैं।
हाँ कर्नल, वो तुम मुझ पे छोड़ दो, मैं खुद ही इसको हार्ड कोर ट्रेनिंग दूंगा।
अच्छा बस ठीक है, तुम ले जाओ इसको जल्दी से और इसका ट्रेनिंग आज से स्टार्ट करवाओ।
आजा फ्रैंकलिन मेरे साथ।
कौन सी ट्रेनिंग कराएगा भाई तू मेरे साथ? कौन सी, कौन से काम कराएगा तू मेरे से?
ज्यादा बातें नहीं कर। अच्छा हुआ तू कार लेके आए, यहाँ पे मिलिट्री बेस काफी ज्यादा बड़ा है, लेकिन तुझे कार चलाना यहाँ पे अलाउ नहीं है।
अच्छा मैं नहीं चला रहा तो तू ही चला रहा है मेरी कार।
इसीलिए कह रहा हूँ ना कि तुझे अलाउ नहीं है कार चलाना, इसीलिए तू नहीं चला रहा। यहाँ पे तीन दिन तक तू अभी मिलिट्री बेस पे रहेगा। अब अंदर आ चुका है तू, बाहर तभी जाएगा जब तू एक पुलिस वाला होगा।
अच्छा भाई समझ गए, लेकिन ट्रेनिंग कहाँ पे करनी है?
ट्रेनिंग तेरी यहाँ पे होगी और पहले तो तू मुझे पाँच सौ पुशअप मार के दिखाएगा।
क्या 500 पुशअप मैंने आज तक अपनी जिंदगी में 50 पुशअप से ज्यादा नहीं मारे।
तुम्हारी ट्रेनिंग सिर्फ तीन दिन की होगी, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड कोर ट्रेनिंग होगी, जैसा कि तुमने सुना अभी।
हाँ मैंने सुन लिया था कि मेरी काफी ज्यादा हार्ड कोर ट्रेनिंग होगी, लेकिन ये हार्ड कोर ट्रेनिंग होता क्या है?
वो तुम्हें अभी पता चलेगा जब तुम्हारी हार्ड कोर ट्रेनिंग होगी। तुम्हें यहाँ पे बिल्डिंग से जंप मारना पड़ेगा, तुम्हें काफ़ी तेज स्विम करना पड़ेगा, तुम्हें सौ सौ पुशअप एक साथ मारने पड़ेंगे।
क्या ये तो मैंने कभी भी नहीं किया।
यहाँ पे तुमने लॉस सैंटोस पुलिस को मजाक में लिया हुआ है।
नहीं नहीं मजाक में तो नहीं लिया हुआ।
तो तुमने लॉस सैंटोस पुलिस का फॉर्म क्यों भरा जब तुम्हें ट्रेनिंग ही नहीं करनी थी?
नहीं मुझे ट्रेनिंग करनी है, लेकिन ये तो काफी ज्यादा मुश्किल ट्रेनिंग होने वाली है।
हाँ लॉस सैंटोस पुलिस की सारे काम मुश्किल होते हैं। यहाँ पे तुम्हारी कार को मैंने देख लिया, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कार है।
क्या अभी तुम सिर्फ मेरे कार का टेस्ट ड्राइव ले रहे थे?
हाँ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कार है, लेकिन कार अभी तुम्हारी यहीं पे पार्क हो जाएगी और तुम चलो मेरे साथ ट्रेनिंग के लिए।
अच्छा अच्छा भाई आ रहा हूँ मैं, लेकिन मेरे पैर में आज बहुत ज़्यादा दर्द है, मैं थोड़ा अपने घर जा सकता हूँ?
क्या तुम अपने घर यहाँ पे तो अगर मिलिट्री बेस से बाहर निकलते हो तो तुम्हें शूट के ऑर्डर है।
क्या शूट करने के ऑर्डर? लेकिन ये कब हुआ?
ये सही होता है, यहाँ पे लॉस सैंटोस पुलिस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट पुलिस है।
अच्छा लेकिन अभी मुझे करना क्या होगा?
तुम्हें मुझे सौ पुशअप मार के दिखाना पड़ेगा, और अगर सौ पुशअप नहीं मार सके तो यहाँ पे मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा पीटने वाला हूँ।
क्या आप पीटने वाले हो? लेकिन ऐसा तो नहीं होता मेरे ख्याल से ट्रेनिंग में।
ऐसा ही होता है, तुम्हें क्या पता। जल्दी से आओ यहाँ पे सौ पुशअप मारो। तुम बहुत धीरे धीरे पुशअप मार रहे हो, जरा जल्दी जल्दी मारो।
नहीं नहीं मैं काफी ज्यादा बढ़िया पुशअप मारूं, मुझसे मारे भी नहीं जा रहे। लिटरली मैं मैं बहुत ज्यादा थक चुका हूँ, मेरे पैर में काफी ज्यादा दर्द हो रहा है। तीस पुशअप हो गए।
कब तीस पुशअप हुए? मैं गिन रहा हूँ, अभी तक सिर्फ तीन हुए हैं।
क्या तीन? मैं तीन तो सिर्फ चार चार के तो मैं सिर्फ सेट मार रहा हूँ।
जल्दी जल्दी मारो पुशअप, तुम बहुत ही ज्यादा स्लो, इतने देर में मैं सौ पुशअप मार भी लेता।
अच्छा तो तू मार के दिखा।
यहाँ पे तुम इस बंदे को देख रहे हो, ये एक हजार पुशअप एक साथ मार लेते हैं और तुम सौ भी नहीं मार पा रहे।
ऑफिसर मैं मार तो रहा हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे हाथों में भी काफी ज्यादा दर्द हो रहा है, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पे सौ पुशअप मार रहा हूँ। लिटरली में मुझसे बिल्कुल भी मारे नहीं जा रहे। आप देख सकते हो मेरे हाथ बहुत ही ज्यादा दर्द कर रहे हैं एंड अब तो मेरे पैरों में भी दर्द हो रहा है। लिटरली में मैंने यहाँ पे नब्बे मार लिए।
नब्बे कब मारे? तुम झूठ क्यों बोल रहे हो? यहाँ पे अभी तक सिर्फ पचास हुए। जल्दी जल्दी सौ पुशअप मारो, इसके बाद हमें और भी ट्रेनिंग करनी है। तुम्हारी काफी ज्यादा हार्ड कोर ट्रेनिंग है। अभी तो तुम तीन दिन तक यहीं पे हो और तीन दिन तक तुम्हारी काफी ज्यादा हार्ड कोर ट्रेनिंग चलती रहेगी। अच्छा चलो सौ पुशअप हो गए, चलो जल्दी से मेरे साथ आओ, खड़े हो जाओ।
अच्छा ओके फाइनली यहाँ पे गए सौ पुशअप मैंने मार लिए। लिटरली में मेरे दोनों हाथों में काफी ज्यादा दर्द हो रहा है।
अच्छा तुम्हें फाइटिंग आती है?
फाइटिंग तो मुझे आती है, लेकिन इतनी ज्यादा कुछ खास नहीं आती।
अच्छा इस बंदे से फाइट कर सकते हो?
नहीं ये तो बहुत ही ज्यादा ताकतवर लग रहा है, इससे मैं फाइट नहीं कर सकता।
अच्छा मुझे अपने कुछ फाइटिंग मूव्स दिखाओ।
फाइटिंग मूव्स दिखाऊं मैं अपने?
हाँ जल्दी से दिखाओ।
अच्छा पंच में देखो ऐसे मार ले तो।
अबे तुम मुझे क्यों मार रहे हो, मैं अभी तुम पे केस कर सकता हूँ।
नहीं नहीं मैं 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 सिर्फ दिखा रहा था, आप ही ने बोला मुझे फाइटिंग मूव्स दिखाओ।
अच्छा लेकिन मुझे मत मारो, मुझे सिर्फ मूव्स दिखाओ।
अच्छा ये देखो मैं पंच ऐसे मार लेता हूँ एंड लात तो मैं मारता नहीं हूँ, ज़्यादातर मैं पंच यूज़ करता हूँ और जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ।
हाँ तुम्हें तो बिल्कुल भी फाइटिंग नहीं आती, तो तुम्हें मुझे फाइटिंग भी सिखाना पड़ेगा। अच्छा फाइटिंग स्किल तो तुम्हारी बहुत ज़्यादा बेकार है, लेकिन शूटिंग स्किल तुम्हारी कैसी है?
शूटिंग तो मैं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कर लेता हूँ, करके दिखाऊँ तुम्हें मारूँ?
क्या तुम पागल हो गए हो, मुझे मारोगे? मैंने यहाँ पे तुम्हें ये गन दिया है, चलो आगे आगे चलो, मैं चलता हूँ तुम्हारे साथ।
अच्छा कहाँ पे जाना है?
चलो चलो आगे, तुम्हें कोई चीज़ दिखेगा।
अच्छा कहाँ पे जाना है बता तो दो।
वहीं पे रुको, मैं आता हूँ। ये देखो ऐसे भागते हैं, जरा तुम्हें भागना भी सिखाऊं। ये देखो ऐसे भागते हैं।
अच्छा अच्छा अब ज़्यादा बातें नहीं करो। ये क्या है सामने की तरफ क्या है?
यहाँ पे तुम देख सकते हो, यहाँ पे आठ बोतल पड़े हुए हैं, तुम्हें दूर से इनको शूट करना है और आठों के आठ बोतल उड़ाने हैं, तो इससे तुम्हारी शूटिंग टेस्ट हो जाएगी।
अच्छा शूटिंग में तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हूँ, बताओ कहाँ से शूट करना है?
और पीछे जाओ जरा, और पीछे जाओ।
अच्छा कितना पीछे जाना है, बस सही है ना, यही यही से करूँ?
हाँ बस सही है, यही से करो।
शूटिंग स्किल तो मेरी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन यहाँ से मुझे बिल्कुल भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा।
अच्छा थोड़ा सा तुम आगे जा सकते हो।
अच्छा बस थोड़ा सा ही मैं आगे जाऊंगा, ज़्यादा आगे नहीं जाऊंगा। यहाँ से मैं ओके, मैं यहाँ से करूँ?
हाँ ठीक है, यही से करो, और आगे तुम नहीं जा सकते।
ओके यहाँ पे देखो ये तुम्हारा एक बोतल गया, ये तुम्हारा दूसरा भी गया, तीसरा भी गया, ये चौथा भी गया।
अच्छा शूटिंग स्किल तो तुम्हारी काफी ज्यादा बढ़िया है।
हाँ ना, शूटिंग स्किल लिटरली में मेरी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है।
ओके एक बुलेट वेस्ट हो गया,
लेकिन वहां पे मैंने तुम्हारी सारी बोतल गिरा दी एंड तुम देख सकते हो लिटरली में गाइस मैंने यहाँ पे आठ की आठ बोतल, ये बोतल्स कहाँ गई? ओके यहाँ पे देख सकते हो आठों की आठ बोतल मैंने नीचे गिरा दिए।
ओके ओके तुम्हारा शूटिंग काफी ज्यादा बढ़िया है, तो इस टेस्ट में तुम फाइनली पास हो चुके हो।
अच्छा फाइनली गाइस यहाँ पे एक टेस्ट में मैं पास हो चुका हूँ एंड इसके बाद कौन सा टेस्ट है?
इसके बाद है तुम्हारा फाइटिंग टेस्ट, तुम्हें मेरे साथ फाइट करना पड़ेगा।
क्या तुम्हारे साथ फाइट करना पड़ेगा?
हाँ जल्दी से चलो अपनी गाड़ी के पास आ जाओ, आ जाओ जल्दी से आओ, मैं तुम्हें लेके चलता हूँ। तुम्हें मेरे साथ काफी ज्यादा बढ़िया फाइट करना पड़ेगा एंड अगर तुम मेरे साथ फाइट में जीत गए तो तुम फाइटिंग में भी काफी ज्यादा बढ़िया हो, मैं ये मान लूंगा।
अच्छा अच्छा मैं तुम्हें एक ही मुक्के में हरा दूंगा। लिटरली में गाइस ये काफी ज्यादा बूढ़ा आदमी है, इसको तो मैं बहुत ही ज्यादा आराम से हरा दूंगा।
अच्छा बूढ़ा आदमी हूँ तो हरा दोगे, लेकिन मैं बूढ़ा हूँ लेकिन मैं अभी भी तुम देख सकते हो मिलिट्री में काम करता हूँ।
हाँ ये बात भी है गाइस, लिटरली में ये तो मैंने सोचा ही नहीं, लिटरली में ये भी एक मिलिट्री ऑफिसर है, ये मुझे मार तो सकता है।
अच्छा आ जाओ, तुम्हारी फाइटिंग टेस्ट यहाँ पे करते हैं।
अच्छा लेकिन वहां पे क्यों नहीं किया?
क्योंकि फाइटिंग टेस्ट यहीं पे होता है, जिम यहीं पे है, तुम देख सकते हो यहाँ पे जिम चल रहा है।
अच्छा ओके ओके सही है, फाइटिंग टेस्ट तो मेरी यहीं पे होगी ना इसका मतलब।
हाँ जल्दी से आओ, यहाँ पे आओ जल्दी, मेरे पीछे पीछे आओ। Hello colonel, how are you?
हाँ कैसे हो कैसे हो?
कैसा चल रहा है फिर? फ्रैंकलिन का ट्रेनिंग सही जा रहा है?
हाँ कर्नल फ्रैंकलिन का ट्रेनिंग काफी ज्यादा बढ़िया जा रहा है, अभी फ्रैंकलिन से मैं फाइट करने वाला हूँ।
अच्छा अच्छा, तो यहाँ पे शूटिंग टेस्ट इसने पास कर दिया है, सही है, और सौ पुशअप भी कर दिए, तो फाइटिंग का भी देख लो जल्दी से, इसका फाइटिंग टेस्ट भी करो, कंप्लीट करो, सही है। इसके बाद इसको आराम का बोल दो, फिर कल बाकी टेस्ट होंगे।
अच्छा ठीक है कर्नल।
ओके गाइस फाइनली यहाँ पे फाइटिंग टेस्ट के बाद कोई टेस्ट नहीं है।
निकलो जल्दी से यहाँ से, बाहर जाओ, निकलो बाहर जाओ, तू भी निकल यहाँ से, जल्दी से निकलो, यहाँ पे अभी फाइटिंग टेस्ट होने वाला है, जाओ निकलो जल्दी से।
जा रहा हूँ, जा रहा हूँ ऑफिसर, जा रहा हूँ, सॉरी ऑफिसर, जा रहा हूँ।
निकलो निकलो। अबे तू वहां पे क्यों छुप के बैठा है, जल्दी से आजा।
मुझे नहीं करना फाइट, मुझे काफी ज्यादा डर लग रहा है। तुमने यहाँ पे दो इतने ज्यादा ताकतवर बंदों को कैसे मार दिया?
अच्छा डर मत, जल्दी से आजा, फाइट करते हैं, बहुत ज्यादा फाइट करना है मुझे तुझसे, आजा जल्दी से आ।
गाइस लिटरली में मुझे काफी ज्यादा डर लग रहा है। ये तो गाइस काफी ताकतवर है, मैं समझ रहा था ये बूढ़ा आदमी है कुछ भी नहीं कर सकता, लेकिन ये तो काफी ज्यादा ताकतवर है।
आजा आजा, अब ज्यादा डर नहीं, खड़ा हो जल्दी से, खड़ा हो जा।
ऑल राइट गाइस मैं फाइनली इससे फाइट करने वाला हूँ। इससे काफी ज्यादा डर भी लग रहा है, लेकिन इसने गाइस दो लोगों को अभी मारा मेरे सामने, बट गाइस मैं इससे फाइट करने वाला हूँ।
आजा आजा, ज्यादा बातें नहीं कर, जल्दी से मार मुझे।
अच्छा मैं मारूं तुझे? ओके गाइस मैंने यहाँ पे ओके मर गया नहीं।
आजा जल्दी से मार, कितना मार सकता है देखता हूँ कितना तुझ में ताकत है।
ऑल राइट गाइस ये तो मुझे मार ही नहीं रहा, लिटरली मैं ये तो बोल रहा है कि मैं इसको मारूं। ऑल राइट गाइस इसको तो मैं काफी ज्यादा मारने वाला हूँ अभी।
मार मार और मार।
लिटरली मैं गाइस मैं इसको कितना ज्यादा मार रहा हूँ, लेकिन ये फिर से खड़ा हो रहा है। गाइस मुझे पता नहीं ये क्या खाता है, आप लोग देख सकते हो गाइस।
मार, बस इतना ही ताकत है तुझ में।
गाइस लिटरली मैं इसको मैं कितनी ज्यादा मुक्के मार रहा हूँ, कितना ज्यादा मैं इसको मार रहा हूँ, लेकिन इसको दर्द ही नहीं हो रहा गाइस, ये फिर से करा हो रहा है।
अब मैं मारूं तुझे?
नहीं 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 मुझे तू नहीं मारेगा, मैं ही तुझे मारूंगा गाइस। अब ये खड़ा नहीं होगा लिटरली में गाइस, ये बार बार पता नहीं कैसे खड़ा हो जा रहा है। ओके मुझे भागना पड़ेगा गाइस, लिटरली में मुझे काफी ज्यादा डर लग रहा है इससे अब तो।
अब आजा मैं तुझे बताता हूँ कि फाइट किसको कहते हैं। ये ले मेरा जोर का मुक्का।
लिटरली में गाइस इसने मुझे कितने जोर का मुक्का मारा है, लिटरली में मुझसे तो उठा ही नहीं जा रहा गाइस, काफी ज्यादा जोर का लगा है, मेरा सर घूमने लग गया है लिटरली में गाइस। मुझे तो ऐसा लग रहा है गाइस मेरी सारी बॉडी पैरालाइज हो चुकी है, मेरे अंदर पावर ही नहीं है गाइस दोबारा से खड़ा होने का। आप लोग देख सकते हो बहुत ही ज्यादा जोर का मुक्का दिया है गाइस इसने।
खड़ा हो जा जल्दी से, खड़ा हो जा।
ओके गाइस मैं फिर से खड़ा तो हो गया काफी ज्यादा मुश्किलों से, लेकिन गाइस अभी मुझमें बिल्कुल भी चलने तक की हिम्मत नहीं है। काफी ज्यादा मुश्किलों से गाइस मैं चल पा रहा हूँ, मुझे बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा है गाइस, इसने बहुत ज्यादा जोर का मुक्का मारा है मुझे।
अभी तो तूने फाइट देखी का है, अभी तो तुझे और भी मारना है मुझे।
क्या अभी और मारना है, इससे ज्यादा मारना है?
हाँ अभी जाके तू आराम कर, कल तुझे और भी ज्यादा मारना है क्योंकि अभी रात होने वाली है, कल तेरा और भी ज्यादा मुश्किल ट्रेनिंग डे होगा।
अच्छा गाइस अभी ये वाला गेम प्ले अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड पता नहीं गाइस ये बुड्ढे का बच्चा कल मुझसे और क्या क्या कराने वाला है, वो तो आप लोगों को गाइस नेक्स्ट वीडियो में पता चलेगा। तो जल्दी से जाके वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं आप लोगों से मिलूंगा अगले वीडियो में। Thank you so much for watching, good bye.